बिस्मिल्लार रख्मान ररहीम, अस्सलाम अलाइकम, सौधिर बिसलाइफ हूँ, आप साथ मैं आपको भाई आज का जो डालर का और रियाल का रेट है, इससे अपडेट करूँगा मैं, अभी डालर भाई नीचे ही आ रखा है, लेकिन रियाल का जो भी रेट है यार कनफर्म, आपको इनिशाला तरला बतालता हूँ मैं इस वीडियो में, अगर डालर रेट के मतलग बात करें, तो यहां पर आप देख सकते होंगे, कि डालर रेट भाई इस वकत 177 रुपए अकामन पैसे से 176 रुपए अकामन पैसे, यानि कि 176 रुपए हो चुका है, डालर पिछले बाई 3-4 दिन में 2 रुपए से 2.5 रुपए नीचे आ चुका है, और अगर रेट के मतलग बात करें, तो एक्सचेंज रेट इस वकत 47 चार चल रहा है, यानि कि 47 प्लस में इस वकत एक्सचेंज रेट भी आपको मिलेगा, लेकिन अगर बात करें फौरी बैंक की, जजीरा यानि के बैंक तो 46 रुपए 97 पैसे, 10 रियाल इनकी फीस है, स्टी सी पे की बात करें तो 46 रुपए 40 पैसे है, और 17 रियाल पच्छी सलाले इनकी फीस है, तहवीरल राजी राजी बैंक की बात करें तो 40 रुपए 10 पैसे इनका रेट है, और 10 रियाल इनकी फीस है, वेस्ट एक्सचेंज रेट बाई इस वक्त 47 है लेकिन 46, 44, 45, 46, 46, ये रेट चर रहा है मुख्तली बैंकों में फीज के मतलग भी भी बैने आपको अपडेट कर दी यानिक दस रेयाल, 17 रेयाल, 23 रेयाल ऐसे मुख्तली बैंकों की मुख्तली फीस है आप अकाउंट में बेज़ रखे हैं किसी के नाम के उपर बेज़ रखे हैं इस चीज के उपर भी होता है फीस कम या ज्यादा तो बार अगर मुबाइल एप से बेज़ते हैं तो फिर भी अभी 10 रियल फीस लग रही है लेकिन उ उससे भाई यह है कि 10 रियल फीस लगती है आप अपने घार बेटे ईजी तरीके से बेज़ जेते हैं अकाउंट बगर आपको वहां बैंक से सेफ करवाना पड़ेगा